दोस्तों, अगर मैं अर्थ से एक लंबी रोड बनाता हूं और उसको लेके जाता हूं यहां से अल्फा सेंचुरी तक, तो अगर ग्रेविटेशनल वेव आती है जैसी कि 2015 में डिटेक्ट हुई थी, वो ग्रेविटेशनल वेव उस लंबी रोड को जो कि यहां से अल्फा सेंचुरी तक जा रही है उसके अंदर वेरिएशन लाएगी एक हेयर विड्थ का। जब 4 किलोमीटर लंबे LIGO के जो ब्रांच थी, जो LIGO की टनल की, उसके अंदर one upon thousand times the width of the proton का वेरिएशन आया था और कि हाँ Gravitational Waves एग्जिस्ट करती हैं। आज के इस वीडियो में अपन देखेंगे कि क्या होती हैं Gravitational Waves, क्यों बनती हैं Gravitational Waves. दोस्तों, मोस्टली माना जाता है कि Gravitational Waves के बारे में अगर कोई बात होती है तो वो सारा का सारा क्रेडिट जो है वो एल्बर्ट आइंस्टाइन साहब को जाएगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है दोस्तों। एल्बर्ट आइंस्टाइन साहब की जो थ्योरी थी Relativity की, जनरल थ्योरी ऑफ Relativity जो थी, उसके थ्रू उनने Gravitational Waves के एग्जिस्टेंस को प्रिडिक्ट किया था। लेकिन बात सिर्फ प्रिडिक्शन की नहीं है, बात होती है कि प्रपोज किसने किया और उसके बारे में डिस्कशन किसने किया। क्या ये सवाल किसी और के दिमाग में कभी आया ही नहीं कि ग्रेविटेशनल वेव जैसी वेव्स भी हो सकती हैं? जो एनर्जी है जो एक ग्रेविटेशनल सिस्टम में होती है, क्या वो एनर्जी रेडिएट होती है, और अगर रेडिएट होती है तो क्या वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के जैसे एक वेव के फॉर्म में निकल सकती है? ये जो सारे सवाल थे दोस्तों, इनको अगर अपन देखें तो आज का ये जो वीडियो है that is lecture number 2 on gravitational waves, उसमें अपने को इन्हीं सारे सवालों के जवाब मिलेंगे और अपन देखेंगे कि किस तरीके से एक बहुत बड़ी जर्नी को ट्रैवल करके Gravitational Waves ने अपने एग्जिस्टेंस को प्रूव किया। दोस्तों, अगर अपन बात करें तो we have to go back in nineteen century, यानी अठारह सौ, 1800 से 1900 के बीच का जो समय था, वहां पे बहुत कुछ हो रहा था। उसी बीच में जो अपने मैक्सवेल साहब थे, उनने जब प्रूव कर दिया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में, कि उनने प्रूव कर दिया था कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक वेव है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड है, तो कहीं ना कहीं उनके दिमाग में एक सवाल आ गया था कि क्या ग्रेविटी को भी मैं वेव के फॉर्म में बता सकता हूं कि ग्रेविटेशनल वेव हो सकती है क्या। लेकिन इसके ऊपर ज्यादा उनने तवज्जो न दे के अपने काम को आगे बढ़ा दिया। लेकिन जब ओलिवर हेवीसाइड, जो कि सेल्फ टॉट बहुत महारथी थे, उनने जब इस चीज को अपने फोकस में लिया और जब उनने मैक्सवेल की इक्वेशंस को सिंप्लीफाई करना चालू किया, तब उनको लगा कि हो सकता है कि कहीं ना कहीं सेम एप्लीकेशन में यूज करके ग्रेविटी को भी वेव के फॉर्म में एक्सप्लेन कर सकूं। ये सारी बातें इसलिए हो रही थी दोस्तों क्योंकि उस वक्त जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम वाला एरिया था वो ये था कि सब न्यूटन साहब के कॉर्पस्कुलर थ्योरी जो थी, जहां पे लाइट को पार्टिकल का बना हुआ माना जाता है, उसके अगेंस्ट लाइट को वेव प्रूव करने में लगे हुए थे। तो भाई ऐसा है कि न्यूटन साहब ने ग्रेविटी के बारे में भी बताया था, तो सबको दिमाग में ये बात आ रही थी कि क्या पता हो सकता है जिस तरीके से ग्रेविटी के लिए न्यूटन साहब ने बोला है कि फोर्स है, वो फोर्स ऐसा है कि जो तुरंत एक्शन एट अ डिस्टेंस करता है। जहां पे जो सबसे बड़ी चीज एक प्रॉब्लमेटिक थी वो ये थी कि ये लगता था कि ग्रेविटी एक ऐसा फिनोमेना है जो कि इंस्टेंटेनियस है, यानी जिसकी स्पीड पे कोई लिमिट नहीं है। मतलब अगर दो मासेस आमने सामने हैं तो तुरंत ग्रेविटी फील हो जाएगी। अगर मैं इसको पर्सपेक्टिव में रखूं तो ये मतलब है इस चीज का कि अगर अभी सूरज गायब हो जाए तो अर्थ को तुरंत पता चल जाएगा कि सूरज है नहीं, सूरज हट चुका है, और हमें उसका इंपैक्ट तुरंत फील होने लग जाएगा।
लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, ग्रेविटी की एक स्पीड है। ग्रेविटी कम्युनिकेट जब होती है एक मास से दूसरे मास पे एक सिस्टम में, तो वो एक स्पीड पे कम्युनिकेट होती है। जैसे कि सिंपल सी भाषा में बोलूं तो अगर सूरज आज इस वक्त गायब हो जाता है, मान लो कोई भी हाइपोथेटिकल सिनेरियो होता है और someone just removes the sun from the system, तो हमें तुरंत पता नहीं चलेगा। ये कम्युनिकेशन हमारे पास जो पहुंचेगा वो एक फाइनाइट टाइम लेगा। यानी बात ये आ गई कि जब मैं ग्रेविटी की बात कर रहा हूं तो gravity action at a distance नहीं है कि यहां से उठा सीधा वहां पे अपीयर हुआ और बात खत्म, नहीं, यहां पे ग्रेविटी जो है वो कम्युनिकेट हो रही है। अगर देखा जाए तो भाई ऐसा है कि ग्रेविटोन जो है एक ऐसा पार्टिकल है जो काफी चर्चा में है कि हो सकता है कि ग्रेविटी को कम्युनिकेट करने वाला जो पार्टिकल है वो ग्रेविटोन हो, और जो ग्रेविटोन हो वो पार्टिकल स्पीड ऑफ लाइट से चलता हो। लेकिन ये सारी चीजें अभी बातों में है दोस्तों, इसका भी प्रूफ नहीं आया है, लेकिन Gravitational Waves प्रूफ हो चुकी हैं। अब बात यह आता है कि जो मैक्सवेल साहब ने बोला ग्रेविटी के बारे में, जो ओलिवर हेवीसाइड ने बात करी ग्रेविटी के बारे में कि हो सकता है यहाँ पे भी कुछ वेव्स हों, ये बात जब आगे बढ़ी तो पॉइंकेयर ने प्रपोज कर दिया था कि हाँ भाई Gravitational Waves हो सकती हैं। यानी ये जो ढांचा है यूनिवर्स का ये एक्सपेक्ट करता है कि ग्रेविटी जो है उससे एसोसिएटेड कुछ Gravitational Waves होंगी। अब इसको कंपेयर करना चाहें तो अपन ऐसे देख सकते हैं कि जब मेरे पास एक चार्ज होता है तो वो जो चार्ज है वो मुझे फील्ड देता है, इलेक्ट्रिक फील्ड देता है, और जब उस चार्ज को एक्सेलरेट किया जाता है, यहाँ पे जो मेरे दोस्त हैं क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ के जेई और नीट के एस्पायरेंट जो फिजिक्स पढ़ रहे हैं वो जानते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की जब बात होती तो डेफिनेशन ही होती इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की कि वो जनरेट ही जब होती है जब चार्ज एक्सेलरेट हो। और यहाँ पे रदरफोर्ड साहब को भी जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी अपने मॉडल में वो यही थी कि उनको कहा गया था कि भाई साहब अगर इलेक्ट्रॉन गोल घूम रहा है सर्कल में तो सर्कुलर मोशन जो है वो एक्सेलरेटेड मोशन होता है, और एक्सेलरेटेड मोशन एक चार्ज का हो रहा है क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो चार्ज है, तो वो रेडिएशन छोड़ेगा, और अगर रेडिएशन छोड़ेगा तो it will spiral into the nucleus. यहाँ पे क्लास नाइन्थ के बच्चे भी इस बात को समझ जाएंगे और क्लास इलेवंथ के बच्चे भी समझ जाएंगे और ट्वेल्थ के मॉडर्न फिजिक्स वाले बच्चे भी समझ जाएंगे। यानी मेरे पास एक ऐसा सिनेरियो था, वो ये बता रहा था कि जो चार्ज है अगर उसको एक्सेलरेट किया जाए तो वो कुछ रेडिएशन छोड़ता है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, जो कि एनर्जी लेके निकल जाएगा। क्या वैसा ही कुछ, वैसा ही कुछ मासेस के साथ हो सकता है? अगर कोई मास को एक्सेलरेट किया जाए तो क्या वो एनर्जी लेके निकल जाएगा? कौन सी एनर्जी, कहां से आएगी वो एनर्जी? इन सारे सवालों का जवाब जो एग्जिस्ट करता था दोस्तों वो करता था ग्रेविटेशनल वेव के फॉर्मेट में कि अगर एनर्जी निकलेगी तो कैसे निकलेगी, रेडिएशन के फॉर्मेट में अगर निकलेगी वो एनर्जी तो जो रेडिएशन होगा वो क्या शेप लेगा। तो दोस्तों ग्रेविटेशनल वेव जो है वो ट्रांसवर्स नेचर की है। ट्रांसवर्स नेचर का मतलब है दोस्तों, अगर मैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की बात करूं तो उसमें जो फील्ड के ऑसिलेशन होते हैं वो परपेंडिकुलर होते हैं in the direction of travel.
इसका मतलब यह है कि अगर एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव मुझसे आप तक अगर आती है, यानी मुझसे इस कैमरे तक अगर आती है, ये अगर उसका डायरेक्शन है, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की जो वेव होगी, जो उनका वेरिएशन होगा, वो इस डायरेक्शन में नहीं होगा, वो ऐसे नहीं होगा, वो यूँ हो सकता है, वो यूँ हो सकता है, या किसी भी एंगल पे हो सकता है, लेकिन इसके परपेंडिकुलर होगा। लेकिन साउंड जब ट्रेवल करती है तो वहाँ पे जो मोशन होता है वो इन दी डायरेक्शन होता है, यानी यूँ पार्टिकल्स मूव करते हैं और साउंड की जो इंफॉर्मेशन है, जो वेव है, उसको कैरी करते हैं। तो ट्रांसवर्स नेचर है ग्रेविटेशनल वेव का, ये बात एक तरीके से स्पेकुलेशन में आ गई थी, ये बात एक तरीके से ऑब्जर्वेशंस में आ गई थी। ठीक है भाई, अब बात करते हैं कि ये जो वेव है क्या ये हमें मिल गई थी तुरंत? क्या अल्बर्ट आइंस्टाइन साहब ने जब प्रिडिक्ट करी थी, प्रपोज कर दी थी पॉइंकेयर ने, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जब इसको प्रिडिक्ट किया था अपनी रिलेटिविटी की थ्योरी में 1916 में, जब उन्होंने अपनी थ्योरी के थ्रू इसको प्रिडिक्ट किया था, तो क्या वो पूरे कॉन्फिडेंट थे? तो दोस्तों यहाँ पे भी एक अलग कहानी चल पड़ती है, क्योंकि अल्बर्ट आइंस्टाइन साहब जो थे वो खुद वो खुद 100% कन्विंस नहीं थे, रेदर उनका इंटरप्रिटेशन जो था ग्रेविटेशनल वेव का वो थोड़ा सा गड़बड़ा गया था, और मैं कह सकता हूं कि वो खुद बहुत ज़्यादा स्केप्टिकल थे, यानी उनको खुद बहुत सारे डाउट्स थे कि ऐसी वेव हो सकती है और अगर हो सकती है तो क्या वो प्रिडिक्ट हो सकती है। इसके ऊपर अपन बात करेंगे आगे आने वाली वीडियोस में, लेकिन आज मैं बात करने वाला हूं प्योरली ग्रेविटेशनल वेव की, कैसे सबूत मिले ग्रेविटेशनल वेव्स के। सो, दोस्तों अगर अपन देखें तो बात ऐसी है कि 1974 का वो साल जो था वो बहुत ही बहुत ही बेशकीमती साल रहा, क्योंकि 1974 के उस साल में जब रिसर्चर्स डीप स्पेस को ऑब्जर्व कर रहे थे, ढूंढ तो वो कुछ भी रहे थे, लेकिन उनको उनको मिले कुछ रेडियो सिग्नल, कुछ रेडियो ट्रांसमिशन मिले उनको, और वो कंफ्यूज हुए कि कहां से आ रहा है। और जब उन सिग्नल्स को पकड़ा गया तो दे फाउंड आउट कि भाई वो एक पल्सर को ऑब्जर्व कर रहे हैं। वो जो पल्सर है उसको जब कंटिन्यूअसली ऑब्जर्व किया गया काफी सालों तक, तो इट वाज फाउंड कि वो जो पल्सर है वो एक बाइनरी स्टार का सिस्टम है। बाइनरी स्टार का सिस्टम ऐसा होता है दोस्तों जहां पे दो स्टार होते हैं जो एक दूसरे के चारों तरफ घूम रहे हैं about the centre of mass. अब यहां पे दोस्तों इस वक्त ये चीज बतानी बहुत जरूरी है कि जेई एडवांस में बाइनरी स्टार जो सिस्टम है उसके ऊपर क्वेश्चंस आ चुके हैं। बिल्कुल सेंटर ऑफ मास के अराउंड मूवमेंट का क्वेश्चन, एंगुलर मोमेंटम के कंजर्वेशन का क्वेश्चन, खूब सारे सवाल पूछे जा चुके हैं। If you go back and check right now you will find many PYQs on binary star system in JEE Advance. तो ऐसा ही एक बाइनरी स्टार सिस्टम था, पल्सर था, जिसके अंदर यानी न्यूट्रॉन स्टार जो कि खूब तेज घूम रहा हो। पल्सर एक ऐसा न्यूट्रॉन स्टार है दोस्तों, एक ऐसा स्टार है रेदर जो तकरीबन मान लो जिसका जो रेडियस है वो होगा तकरीबन मान लो 10 किलोमीटर, जिसके अंदर अपने सूरज से तकरीबन तकरीबन डेढ़ गुना मास होगा। यहाँ मिलता है मुझे एक न्यूट्रॉन स्टार। न्यूट्रॉन स्टार वो स्टार है जिसमें सिर्फ और सिर्फ न्यूट्रॉन्स है, ना प्रोटॉन्स है, ना इलेक्ट्रॉन्स है। अब वो जो स्टार है जब वो घूमने लगता है तो उसके अंदर की जो फिजिक्स है वो कुछ ऐसी करवटें बदलती है कि वहां पे वो रेडिएट करने लग जाता है कुछ पल्सेस। अब ये जो रोटेशन जो हो रहा है उसकी एक्सिस पे, ये कितना था, तो वो जो पल्सर ऑब्जर्व करा जा रहा था वो था तकरीबन एक सेकंड में वो सत्रह बार घूम रहा था, एक सेकंड में सत्रह बार। अब जब उसको ऑब्जर्व किया गया, क्योंकि उसने इमेजिनेशन को कैप्चर कर लिया था, अब जब उसको ऑब्जर्व किया गया तो इट वाज फाउंड आउट कि वो जो सेटअप है उसके अंदर जो ऑर्बिट है, क्योंकि जो दो स्टार हैं वो एक सेंटर ऑफ मास के चारों तरफ घूम रहे हैं और वो जो घूम रहे हैं वो जो ऑर्बिट है वो ग्रेजुअली डीके हो रहा है, वो धीरे-धीरे कम हो रहा है। हाँ, कुछ मीटर से कम हो रहा है, कुछ मीटर से कम हो रहा है, लेकिन यस कम हो रहा है। जब कैलकुलेशंस करी गई दोस्तों तो सब कुछ इतने अचंभित हो गए थे वहां पे, क्योंकि वो कैलकुलेशन एग्जैक्टली मैच कर गई थी कि अगर, अगर आइंस्टाइन साहब की प्रिडिक्टेड Gravitational Waves हैं और वो एनर्जी अगर लेके निकलेंगी तो वो जिस तरीके से डीके करेगी एक ऑर्बिट को, मेरे पल्सर के जो बाइनरी पल्सर का जो सिस्टम है उसके अंदर वो वैल्यूज यानी कैलकुलेशन से करी हुई जो वैल्यूज आ रही थी, वो जो ऑब्जर्वेशन आ रही थी वो एकदम से मैच कर रही थी with a very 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 minute error. अब यहां पे जब ये प्रपोज किया गया तो ये चीज एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी हैपनिंग थी और इसने बोल दिया कि यस Gravitational Waves जो हैं वो एनर्जी कैरी करती हैं। अब प्रॉब्लम ये थी कि ग्रेविटेशनल वेव है जो उसको मैंने डिटेक्ट तो किया नहीं, कैलकुलेशन ने ये तो बता दिया कि हाँ भाई जो ऑर्बिटल डीके हो रहा है वो वैसे ही हो रहा है जैसा कि ग्रेविटेशनल वेव अगर एनर्जी लेके निकलेगी तो होगा। अब यहां पे इसी बात को लेके 1993 में जो फिजिक्स का नोबेल प्राइज था वो उन दोनों महारथियों को दे दिया गया, क्योंकि उनने एक बहुत बड़ी चीज दुनिया के सामने ला के रख दी थी। अब ये सारी चीज को अगर अपन कुछ वैल्यूज के थ्रू समझें तो तुमको बड़ा मजा आएगा दोस्तों। कितनी एनर्जी रेडिएट हो रही थी, वो जो सिस्टम था उससे एनर्जी जो रेडिएट हो रही थी वो थी तकरीबन 10 की पावर 24 जूल पर सेकेंड। ठीक है भाई, ये कितनी होती है? ये एनर्जी है तकरीबन 2% एनर्जी जितना कि अपना सूरज छोड़ रहा है, यानी सूरज से जो एनर्जी पर सेकंड निकल रही है उसकी तकरीबन 2% एनर्जी जो है पर सेकंड ग्रेविटेशनल वेव की फॉर्म में निकल रही थी उस पल्सर से, वो जो बाइनरी पल्सर का सिस्टम था। ठीक है, अगर मैं इसको और कंपेयर करना चाहूं तो अपना जो सोलर सिस्टम है इसके अंदर जुपिटर है, सैटर्न है, यूरेनस है, अर्थ है, ये जो सारे प्लेनेट है और अपना सन जो है, ये जो पूरा मोशन होता है इसके कारण भी ग्रेविटेशनल वेव एनर्जी लेके निकलती हैं। कितनी एनर्जी लेके निकलती हैं? तकरीबन 5000 जूल पर सेकंड। तो अपना जो पूरा भरपूर सोलर सिस्टम है उससे एनर्जी निकलती है 5000 जूल पर सेकंड। वो जो बाइनरी सिस्टम था पल्सर का उससे एनर्जी निकली थी तकरीबन 10 की पावर 24 जूल पर सेकंड। अगर उन कैलकुलेशंस को लिया जाए, इन वैल्यूज को लिया जाए, तो ये प्रिडिक्ट किया गया कि अगर उन दोनों पल्सर्स को एक दूसरे में जाके टकरा जाना था, जो न्यूट्रॉन स्टार और जो पल्सर का सेटअप था, तो वो लेगा तकरीबन 300 मिलियन ईयर्स।
तो ये सारे फैसिनेटिंग फैक्ट्स जो हैं दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंक्विजिटिवनेस बढ़ा देते हैं, क्योंकि इनको सुन के अपन एक पिक्चर बना पाते हैं कि यार 10 की पावर 24 जूल पर सेकेंड एनर्जी रिलीज करके भी it will take lot of time, यानी ऑलरेडी उस सिस्टम में एनर्जी कितनी होगी। ऐसी तो बात हुई दोस्तों जब 2015 में Gravitational Waves डिटेक्ट हुई। Yes, gravitational waves on earth सबसे पहली बार इंसानों ने जब एक्सपेरिमेंटली डिटेक्ट करी, वो साल था 2015 का। LIGO, L I G O, LIGO जो ऑब्जर्वेटरी है वहां पे ये सारी ऑब्जर्वेशंस ली गई थी और कंफर्म किया गया था कि यस, Gravitational Waves जो हैं वो जस्ट अभी से निकली हैं, यानी हमें उसका एक डिफरेंट जो असर पड़ता है वो महसूस हुआ है। लेकिन किस पे पड़ता है असर? तो दोस्तों जो Gravitational Waves हैं वो स्पेस टाइम को थोड़ा सा हिलाती हैं। इसको मैं ऐसे देख सकता हूं कि मान लो मेरे पास ये एक शेप है, अगर ग्रेविटेशनल वेव आएगी तो या तो इसको स्ट्रेच करके यूं करेगी या इसको ऐसे स्ट्रेच करके यूं करेगी। लेकिन इन बोथ द केसेस अगर ऐसे ऐसे इसको कंप्रेस करके निकली है ग्रेविटेशनल वेव स्पेस टाइम को, तो जो मेरी टिप है वो दूर होके पास आई है। अगर वो यूं मेरे को कंप्रेस करके निकली हैं तो ये जो मेरे नकल्स हैं ये दूर होके पास आएंगे। तो अगर ग्रेविटेशनल वेव निकलती है, क्रॉस करती है अर्थ को, तो वो स्पेस टाइम को जब यूं चेंज करेंगी तो अर्थ के ऊपर के सिस्टम जो हैं उनके अंदर भी कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे। लेकिन क्या इतने प्रोमिनेंट चेंजेस होंगे? नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है। देखो इसको भी मैं तुमको कुछ नंबर्स के थ्रू समझाता हूं। अगर मैं बताऊं तो 1.3 बिलियन ईयर्स पहले दो ब्लैक होल जिनका मान लो अमूमन जो मास था 30 सोलर मासेस के बराबर था, वो जब दोनों जो ब्लैक होल्स थे वो मर्ज हो गए, वो एक दूसरे में जाके भिड़ गए, और उसमें जो मर्जर हुआ था उसमें जो एनर्जी रिलीज हुई थी वो एनर्जी इतनी थी जो कि मैं कह सकता हूं 50 गुना, 50 times the total energy of the stars in the observable universe. यानी अभी जो अपने यूनिवर्स में जितने भी स्टार्स हैं, जितने भी स्टार्स हैं, उन सब की जो एनर्जी है, उन सब का जो पावर है, उसको अगर मैं ले लूं तो उसका भी 50 गुना इतना पावर रेडिएट हुआ था। तो अगर इतना पावर रेडिएट हुआ था तो अर्थ पे जब वो पावर पहुंचा होगा तो उसने तो अर्थ को हिला देना चाहिए था। नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं हुआ। क्यों? 1.3 बिलियन लाइट ईयर्स का डिस्टेंस ट्रेवल करके ग्रेविटेशनल वेव अर्थ तक पहुंची, तो उसने अर्थ के स्पेस टाइम को जो हिलाया वो कुछ इतना था। प्रोटॉन जो होता है उसकी अगर विड्थ ले ली जाए तो उसका भी हजारवा पार्ट, यानी thousandth part of the width of proton. अब तुम बोलोगे यार ये तो बहुत छोटा है, बिल्कुल बहुत छोटा है दोस्तों। ये मान लो तकरीबन 10 की पावर माइनस उन्नीस या 10 की पावर माइनस बीस मीटर है, बहुत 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 छोटा। लेकिन LIGO ने इसको डिटेक्ट कर लिया। कैसे किया, आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे। अब इसको पर्सपेक्टिव में रखते हैं। तो अगर अल्फा सेंचुरी का जो डिस्टेंस है इतना बड़ा, अगर मैं LIGO की ब्रांच को बना दूं, तो जो टनल है, अगर एक ग्रेविटेशनल वेव आती है वैसी ही जैसी कि 2015 में आई थी, वो उस टनल की लेंथ को एक हेयर विड्थ जितना लंबा कर देगी। यानी जो चेंज आएगा उस टनल की विड्थ में, कि, किस टनल की विड्थ में, जो टनल यहां से अर्थ से अल्फा सेंचुरी इतनी दूर, इतनी लंबी जो टनल मैंने बनाई है, उस टनल की लेंथ में अगर एक हेयर विड्थ जितना डिफरेंस आएगा उसको डिटेक्ट कर लिया था LIGO ने। लेकिन दोस्तों ये जो सारी चीजें हैं ना, इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि एल्बर्ट आइंस्टाइन साहब को लगता था कि ये सब पता करना बहुत मुश्किल है। और यहाँ पे दोस्तों अगर रिचर्ड फेनमैन सर की बात नहीं करें तो मजा नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि रिचर्ड फेनमैन साहब से जब पूछा गया था कि अच्छा बताइए कि क्या ग्रेविटेशनल वेव एनर्जी कैरी करती है, आपको क्या पता एनर्जी कैरी करती है, तो उन्होंने बोला बहुत सिंपल सा एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं। आपने क्या करा, आपने एक रोड ली, उस रोड के ऊपर आपने बीड्स रख दी। अब वो जो बीड्स हैं, जब ग्रेविटेशनल वेव आएगी तो वो उन बीड्स को मूव करेगी, जब वो बीड्स मूव होगी तो फ्रिक्शन के कारण वहां पे एनर्जी आएगी। अब वो एनर्जी कहां से आई? बीड्स के मूवमेंट से। बीड्स को किसने मूव किया? ग्रेविटेशनल वेव ने। यानी कि ग्रेविटेशनल वेव ने बिना किसी को बताए चुपचाप उन बीड्स को एनर्जी ट्रांसफर कर दी। और दोस्तों ये बात प्रूव भी होगी जब LIGO के अंदर जो पूरा सेटअप था, जब उसके अंदर वेरिएशन देखा गया। कैसा वेरिएशन, क्या था वो वेरिएशन और क्यों हुआ वो वेरिएशन, ये अपन देखेंगे दोस्तों अगले वीडियो में। तो दोस्तों अगर पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबा देना दोस्तों। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। क्यों दोस्तों मजा आया ना? एक्चुअली ये जो वीडियोस होते हैं ना, ये अपनी इनक्विजिटिवनेस को, अपनी ईगरनेस को, फिजिक्स को जानने की जो अपनी इच्छा है ना, उसको काफी बढ़ा देते हैं। अगर उसी के साथ, उसी के साथ इन्हीं वीडियोस के साथ अगर वही मेंटर तुमको फिजिक्स पढ़ा भी दे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। यानी मैं कहूंगा कि भाई मेरी तो पांचों उंगलियां क्या दसों उंगलियां मेरी घी में आ जाएंगी। सो दोस्तों ऐसी एक अपॉर्चुनिटी मैं तुम सब बच्चों के लिए लाया हूं। मैं अनअकैडमी एटम्स यूट्यूब चैनल पे फ्री में सबको लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं, रोज लाइव आता हूं यूट्यूब चैनल अनअकैडमी एटम्स पे। मैं पढ़ा रहा हूं जेई के लिए फिजिक्स, चाहे वो जेई मेन हो चाहे एडवांस हो। रेदर मैं बोलूंगा दोस्तों इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे जो फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, I am there for you, I am teaching it completely and totally free for you guys. तुम सबके लिए मैं लाइव और फ्री पढ़ा रहा हूँ। अपार्ट फ्रॉम दैट दोस्तों, मैं अनअकैडमी ऐप पे भी स्पेशल क्लासेस ले रहा हूँ जो कि फ्री होती हैं और वो भी लाइव क्लासेस होती हैं। और वहाँ पे भी मैं सभी बच्चों को गाइड कर रहा हूँ और मेंटर कर रहा हूँ फिजिक्स के लिए। लेट्स अंडरस्टैंड फिजिक्स. फिजिक्स से अपन प्यार करना सीखें, फिजिक्स को अगर अपन समझें तो अपने कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो जाते हैं। और अगर एक बार कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो गए दोस्तों तो नंबर भी आएंगे, अच्छा परफॉर्मेंस भी होगा और मन से डर भी निकल जाएगा। अगर तुमको मेरे को सर्च करना है अनअकैडमी ऐप पे तो तुमको सर्च करना पड़ेगा Manish ISRO, M A N I S H I S R O, Manish ISRO. ये मेरा आईडी है दोस्तों, जिससे कि तुम मेरे को सर्च कर सकते हो, मेरे को फॉलो कर सकते हो, मेरे को रिव्यूज दे सकते हो और अपना प्यार दिखा सकते हो। अगर तुम किसी भी सब्सक्रिप्शन को लेना चाहते हो अनअकैडमी ऐप पे, या तुम फ्री क्लासेस को अनलॉक करना चाहते हो तो फ्री क्लासेस को अनलॉक करने के लिए you can use the code Nimbus. बिल्कुल अपना दिल वाला निम्बस, प्यार वाला Nimbus, N I M B U S. Nimbus का कोड यूज करोगे दोस्तों तो जितना भी फ्री मटेरियल है सब अनलॉक हो जाएगा तुम्हारे लिए। और अगर तुम कोई सब्सक्रिप्शन लेते हो, कोई लॉन्ग टर्म कोर्स की प्लानिंग करते हो अनअकैडमी ऐप पे, तो वहां पे भी N I M B U S तुमको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिलाएगा दिल से, प्यार से। तो दोस्तों फिर से बता दूं, मैं हूं तुम्हारा mentor friend ManishPurohit। Unacademy Atoms YouTube channel पे रोज आता हूं, लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं फील के साथ रॉक सॉलिड कॉन्सेप्ट्स बनाने के लिए। चाहे तुम कोई भी हो, NEET aspirant, JEE aspirant, K V P Y, N S E P, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, फिजिक्स तुमको मैं पढ़ा दूंगा। Apart from that Unacademy app पे भी आता हूं in special live classes. See ya there दोस्तों, लव you all, जय हिंद।